पिर वो चैन से निस होएगा अपने ताकत बनाओ यहां अन्याएं की प्राकाष्टा निखी जा रही है अन्याएं भी ऐसा अन्याएं जिसके बाद एक विद्रो पैदा तो मुझे उमीद थी कि हम तो शूचते थे कि भाजबा की सरकार ही डलीतों पर दबन करते हैं लेकिन को के देखें में भी यहां का दलीतों सोचितों के साथ दमन हो रहा है कि कि आप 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 कि आप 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 बाता हुआ है भूट भूटो ठाफ है कि रूट भूट नहीं जए प्माहते है जुट को एक हुआ है ठाली आधी जैने जए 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 अधी जए कुछ दाज़े ज़मधे त्सट्रेण अभधेेजिश्ट कि अधिकार हमें दिए वो हम लेकर रहेंगे छीन के लेंगे हम किसी का हम किसी का अध्याय नहीं करना चाहते लेकिन कोई अन्याय करेगा तो फिर वो चैन से जिस होएगा कि अपनी ताकत बनाओ और एक अलग अलग तूटने के वज़े से अच्छा है कि एक चुट हो जाओ वरना यह यह सरकार हमारे हमें बिल्कुन निश्तानबूत कर देंगी अपनी ताकत बनाओ हर कमजोर एक दूसरे कहाद पढ़के ताकत बर हो जाओ हमारी एक ताकत यही हमार प्रदेश बन गया है और यहां अन्याय की प्राकाश्टा लिखी जा रही है अन्याय भी ऐसा अन्याय जिसके बाद एक विद्रो पैदा तो मुझे उमीद थी कि हम तो सोचते थे कि भाजबा की सरकार ही दलीतों पर दमन करती है लेकिन कॉंग्रेस की सरकार में भी यहां सो दोसितों के साथ दमन हो रहा है हम इस दमन के खिलाफ है अगर वो इस दमन को अच्छा मान रहे हैं तो मैं समझता हूं कि वो इस पद में बैटने के लेकिन उनको श्तिपा देना चाहिए अगर वो आम जंता श्रक्सित नहीं रख पा रहे हैं तो ऐसे मुख्वंतरी की आम जंता वुजूरत नहीं है है हमारा प्रयास ही होगा कि आपस में भाइचारा बने और जो अपरादी इस तरह का अपराद कर रहा है उसको सक्से उसके उपर कारवाई है और जो सरकार उनको संद्रक्शन देना काम कर रही है उस सरकार का चेहरा भी उजागर है यह सरकार के सा यही आज जानने के लिए हैं परिवार से बात करने बताऊंगा कि परिवार कैसा महसूस कर रहा है लेकिन अन्याय हुआ